नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से SSG GURUKUL के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। आप सभी लोग सोच रहे होंगे कि इतनी रात में लगभग साढ़े ग्यारह बज रहा है और सर एकदम से लाइव कैसे आ गए। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अभी जैसा कि UPPSC की कट ऑफ जारी हुई है, तो UPPSC की कट ऑफ मैंने आपको बताई। तो बताने के बाद एक बंधुजन का यहाँ पर मैसेज आया और आप लोग देख पाएंगे कि ये मैसेज क्या है। तो कुछ प्रदीप निषाद जी का मैसेज है, कह रहे हैं बस बोलते हो, कोर्स लेने के बाद कंटेंट नहीं देते हो, वीडियो री एग्ज़ाम बैच लिया है उसमें पूरा सिलेबस ही नहीं है, है ना। अब सिलेबस क्या नहीं है उसमें उन्होंने लिखा है कि हिंदी, ठीक है, लिखा है पूरा सिलेबस ही नहीं है, हिंदी में बहुत सारे टॉपिक नहीं हैं, मुंह का काम है बोलना, कुछ भी बोल दो टैक्स थोड़ी नहीं लगेगा, ठीक है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो भी विद्यार्थी नए हैं या फिर कोई भी, है ना, कमेंट में डिलीट नहीं करता हूँ मैं, तो अब मुझे बताना पड़ता है क्योंकि देखो बहुत सारे विद्यार्थी हैं, उसमें से अगर दस बारह विद्यार्थी अगर ऐसा बोलते हैं तो मैं नहीं चाहता हूं कि वो दस बारह विद्यार्थी बोले, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखना चाहते हैं भाई कि मेरा टैक्स नहीं लगता है मुंह बोलने में और वीडियो री एग्ज़ाम आपने बैच लिया है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि वीडियो री एग्ज़ाम जो बैच हमने आपको लाया था आज से चार महीने पाँच महीने पहले, चार महीने पहले, तो वीडियो री एग्ज़ाम की फ़ीस थी नाइन्टी नाइन रुपीज़। जैसा कि आप जानते हैं वन डे लेवल की मैं इतनी फ़ीस रखता हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं रखता हूँ, और जितना हो सकता है बढ़िया से बढ़िया कंटेंट मैं आपको देने की कोशिश करता हूँ। यही हिंदी स्पेशल बैच आप मेरा परचेस करेंगे तो पाँच सौ रुपये का मिलेगा, G S special foundation batch लेंगे तो दो हज़ार रुपये का मिलेगा, मतलब इस प्रकार से। लेकिन जब भी कोई पेपर होता है या फिर जब लगता है कि पेपर नज़दीक होने वाला है या फिर एकदम से न्यूज़ आती है कि जल्दी से हो जाएगा, तो मैं फिर क्या करता हूँ कि कोई गरीब से गरीब बच्चा हो उसको भी अच्छी एजुकेशन मिल जाए, उसके लिए मैं अपनी फ़ीस बहुत कम कर देता हूँ और लिमिटेड ही कर देता हूँ बिल्कुल, है ना। तो फिर इसके बाद उसमें पूरी क्लास डाली जाती है। सबसे पहली बात कि वीडियो री एग्ज़ाम में ढाई सौ घंटे की क्लास आपको दी गई। कितनी? ढाई सौ प्लस घंटे की क्लास आपको दी गई, एक से एक बेहतर कंटेंट दिया गया। अब दुनिया का कोई भी एक ऐसा टीचर बता दीजिएगा हमको, दुनिया का कोई भी एक ऐसा टीचर जो पूरा सिलेबस, अगर वो हिस्ट्री पढ़ाए तो हिस्ट्री में एक एक चीज़ वो पढ़ाए, कुछ ना छोड़े, तो फिर भाई नेट जेआरएफ की तैयारी कर रहे हैं आप, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, ज्योग्राफी पढ़ा तो एक भी चीज़ ना छोड़े, सारे concept, physical geography, human geography, वो सब पढ़ा दे। ऐसा तो नहीं होगा। तो आपको आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाया जाएगा, ठीक है ना। फिर भी ढाई सौ घंटे की क्लासेस आपको पढ़ाई गई, ढाई सौ घंटे की क्लासेस आपको दी गई। बात समझ में आ रही है? अब बहुत सारे विद्यार्थी, ये सभी विद्यार्थियों के लिए है, जो भी UPSSSC VDO का बैच लिए हो या फिर कोई भी बैच लिए हो, उन सभी के लिए है। मैं बता दूं बच्चों, जिंदगी में दूसरों को ब्लेम कब तक देते रहोगे? जब तक आप दूसरों को ब्लेम देते रहोगे, जब तक आपको खुद पता है, आपको खुद पता है कि सिलेबस क्या है, स्ट्रेटजी क्या है, क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है, ये सब जगह आप यूट्यूब पे देख कर आए हो और सब जगह आपने देखा, और देखने के बाद अगर बाई चांस धोखे से अगर कोई भी एक दो टॉपिक, तीन टॉपिक, चार टॉपिक मान के चलिए अगर मिस हो जाता है एक सब्जेक्ट में, तो आप इतना गंदा गंदा लिख देंगे, आप ऐसे लिख देंगे कि मतलब दिल को चीर के लग जाए कि ऐसे, मतलब कि कभी-कभी इसको माँ बाप को लग जाता होगा, आप लोग माँ बाप को सुन भी लेते होंगे कि लोग कह देते हैं कि हाय राम कैसा बच्चा पैदा कर दिया। तो कभी-कभी मैं भी सोचने लग जाता हूँ कि कैसे कैसे लोग आ जाते हैं हमारे पास कि उनको सब कुछ पता है, अगर बाई चांस एक तो टॉपिक मिस हो गए तो वो उसको ब्लेम करते हैं, टीचर को ब्लेम करते हैं कि तुमने, तुमने ये टॉपिक नहीं पढ़ाया तो हमने नहीं पढ़ा और हम फेल हो गए। अगर बाई चांस छूट गया तो आप इसको प्यार से बोल दीजिए, आप कॉल करके बोल दीजिए, लगता है ठीक है तो यार पढ़ा दूंगा, जब इतना पढ़ा दिया तो इतना भी और पढ़ा दूंगा। चलिए अब ज़रा से एक बार देख लेते हैं कि जैसे महोदय ने लिखा कि हिंदी में बहुत बहुत सारे टॉपिक छूट गए हैं, तो एक बार हम भी देख लेते हैं भाई। ये है SSG GURUKUL का ऐप, यहाँ पर हम लोग my course में गए। बच्चों देख लीजिएगा भाई, जहाँ जहाँ गलती हो बिल्कुल तहे दिल से क्षमा है। ये है वीडियो री एग्जाम वाला बैच, इसमें पहले मैंने आपको सिलेबस स्ट्रेटजी ये सब बताया, हिंदी जी के जी एस एस की, फिर हिस्ट्री में इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाद वैदिक काल, वैदिक काल part two, Buddhism, Jainism, Mahajanapada, Kushan, Gupta, Guptottar, medieval history का पूरा पार्ट, फिर मुगल काल का पूरा पार्ट, 1857 revolt, Congress, Indian national movement, Sahana Assam national movement, Gandhi era, Bharat में यूरोपीय कंपनी का आगमन, गवर्नर जनरल, ठीक है। इसका वर्ल्ड ज्योग्राफी में इसको पढ़ाया गया पूरा इंडियन और वर्ल्ड, फिर इंडियन पॉलिटी में आपको पढ़ाया गया संविधान सभा, फंडामेंटल राइट और ये सब चीज़ें और, और भी नीचे हैं। साइंस में आपको फिजिक्स पूरी पढ़ाई गई, केमिस्ट्री पढ़ाई गई, फिर इसके बाद बायोलॉजी के चैप्टर पढ़ाए गए, blood, blood group, fungus, bacteria, lichen, protozoa, है ना। ये हिंदी आते हैं, हिंदी हिंदी आते हैं। हिंदी में देखते हैं जैसे कि वर्णमाला पढ़ाई, स्वर पढ़ाया, व्यंजन पढ़ाया, फिर वर्तनी पढ़ाई, स्वर व्यंजन के बाद वर्तनी पढ़ाई जाएगी, व्यंजनी पढ़ाई, फिर स्वर संधि, स्वर संधि पार्ट टू, फिर व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, फिर उपसर्ग, प्रत्यय, समास, समास क्लास टू, फिर संज्ञा, फिर लिंग, वचन, कारक, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया पार्ट टू, काल, क्रिया विशेषण, वाक्य की परिभाषा, वाक्य उदाहरण, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, दूसरा पार्ट, तीसरा पार्ट, तत्सम तद्भव, देशज विदेशज, संकर शब्द, है ना, और योग, यौगिक शब्द, मूल शब्द, ये सारे सारे, सारे चीज़ें। देश विदेश संकर शब्द पार्ट टू, प्रसिद्ध कवि लेखक उनकी रचनाएं, समान शुद्धियाँ, विलोम शब्द, पर्यायवाची, मुहावरे, लोकोक्ति। क्या छूट गया है? हाँ वो छूट गया है। छोटा सा एक पार्ट आता है, एक, एक क्वेश्चन आता है, एक से दो क्वेश्चन। हाँ, लेटर राइटिंग, तो लेटर राइटिंग छूट गई होगी, ठीक है। तो लेटर राइटिंग आप लोग सोच रहे हैं छूट गई होगी, आप यूट्यूब की क्लासेस देखिए, ठीक है, कोई बात नहीं। आप यहाँ पर आइए, यहाँ पर लिखा है topic wise P Y Q Y T studio, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे हिंदी की क्लास मैंने कुछ डाली है, ठीक है, और हिंदी की कुछ क्लास डाली जिसमें प्रैक्टिस करवाई है, और उस प्रैक्टिस में मैंने आपको आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि अगर आपकी तबीयत ख़राब हो जाए तो किसको पत्र लिखेंगे, प्रार्थना पत्र क्या होता है, व्यक्तिगत पत्र क्या होता है, है ना, कि आपके घर में मलेरिया फैल गया है, मोहल्ले में मलेरिया फैल गया है, तो इसको मैंने बताया। चलिए ठीक है, मैंने इसको अलग से नहीं पढ़ाया, मैंने इसको सेट वाइज में पढ़ा दिया।
मतलब पूरा पढ़ाओ, मतलब भाई यार क्या मतलब दिमाग खराब हो गया मेरा तो आज। मतलब पूरा पढ़ाओ, पूरी हिंदी पढ़ा डालो, और अगर वो 20-25 यार एक घंटे का अगर कोई टॉपिक छूट गया है कि लेटर राइटिंग में एक क्वेश्चन जो आता है वो अगर छूट गया तो बच्चे इतना गंदा गंदा लिखते हैं। बहुत सारे टॉपिक, यार मुझे तो नहीं लग रहा कि बहुत सारे टॉपिक, कौन सा सारा टॉपिक है। आप लोग को जरा पता चले कि बहुत सारे में से कौन कौन से टॉपिक है बहुत सारे, तो कृपया करके कमेंट जरूर कर दीजिएगा। कोई बात नहीं। फिर इसके बाद रीजनिंग क्लास में आ जाओ, coding, coding, Venn diagram, alphabetical syllogism, direction, distance, calendar, blood relation, inequality, cube, cuboid, है ना, clock, sitting arrangement, order, ranking, statement, answer, बहुत सारे। फिर स्टैटिक जीके में आ जाओ, स्टैटिक जीके जो उसमें नहीं पढ़ाया, जो जो टॉपिक नहीं पढ़ाया वो स्टैटिक जीके, देश एवं उसके राष्ट्रीय खेल, वैज्ञानिक उपकरण, विज्ञान की प्रमुख शाखाएं, महापुरुष समाधि स्थल, प्रमुख दर्रे, शहर के भौगोलिक उपनाम, प्रमुख द्वीप, नदियों किनारे बसे शहर, भारत में प्रथम, भारत के प्रमुख त्यौहार, नारे उपाधियां, विश्व के प्रमुख संगठन, national park, economic static GK. फिर इसके बाद यूपी स्पेशल में आ जाओ, यूपी स्पेशल, यूपी स्पेशल जो अलग से खरीदा जाता है उसका उसका प्राइस ढाई सौ रुपये है। यूपी स्पेशल आ जाओ, पूरा प्राचीन इतिहास, यूपी स्पेशल मध्यकालीन इतिहास, है ना, भूगोल, नदियाँ, झीलें, बांध, खनिज संसाधन, शिक्षा संस्था, नगरों के उपनाम, प्राचीन नाम, कला संस्कृति, उत्तर प्रदेश जनगणना, ये पूरा। मतलब कि यार कुछ नहीं छोड़ने की उम्मीद में हमने सब कुछ पढ़ा डाला और टॉपिक वाइज पढ़ाया, इतने अच्छे से पढ़ाया। पीडीएफ में आ जाइए, पीडीएफ में, पीडीएफ में आ जाइए, यहाँ पे पीडीएफ भी होगी, वीडियो री एग्जाम की पीडीएफ। तो इसमें आपको रीजनिंग की बुक दी गई, मई जून जुलाई करंट अफेयर दिया गया, नोट्स दिए गए, इंडियन पॉलिटी क्लास, यहाँ पे बुक्स दी गई आपको, हिस्ट्री बुक्स दी गई, पॉलिटी की बुक्स दी गई, स्टैटिक जी के कंप्यूटर की बुक्स दी गई, इंडियन इकोनॉमी की बुक दी गई, इंडियन ज्योग्राफी की बुक दी गई, वर्ल्ड ज्योग्राफी की बुक दी गई, है ना, वर्तनी, स्वर संधि, पर्यायवाची, श्रम सूची, भिन्नार्थक वाक्यांशों के लिए लास्ट में आपको हिंदी की बुक दी गई पूरी तरीके से। और क्या चाहते हो भाई, क्या चाहते हो? तुम्हारे पैर दबा दें आके तुम लोगों के, बताओ। इतना पैम्पर करो, इतना सब कुछ करो और रिजल्ट कमेंट बॉक्स में ये आता है। बहुत कष्ट होता है बेटा। जब तुम भी किसी के लिए कुछ करोगे ना और जान लगाओगे और लोग तुम्हारी जान ले लेंगे जब, और कहेंगे तुमने किया ही क्या था, बहुत चुभेगा आपको भी, ठीक है। वैलिडिटी इसकी तीन महीने थी, चार चौथा महीना बीत गया है और मैंने अभी वैलिडिटी इसकी ओवर नहीं करी है, इस आस में कि पता नहीं किस बच्चे का भी पढ़ाना हो, किस बच्चे का पढ़ाना हो, पढ़ ले पढ़ ले पढ़ ले, लेकिन ये ये सिला दोगे हैं, मतलब ये सब बोलोगे, मतलब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बोलोगे, मतलब जीएस में नहीं बोल पाए तो हिंदी पकड़ ली, और हिंदी में कोई एक टॉपिक वो लेटर राइटिंग वाला नहीं था शायद, तो आपने ये सब बोल दिया। ठीक है, क्षमा है भाई उसके लिए, बिल्कुल तहे दिल से क्षमा है, ठीक है। और अभी मैं रात में ही लेटर राइटिंग का वीडियो, अभी रात में ही, बिल्कुल अभी साढ़े ग्यारह बज रहा है ना, अभी रात में ही मैं लेटर राइटिंग वाला जो वीडियो है, जो आपके में जो इम्पोर्टेंट आते हैं, वो अभी मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है। अभी मैं जा रहा हूँ बस क्लास लेने, अभी मैं अपलोड कर दूंगा जो भी आता है और डाल दूंगा, ठीक है। पढ़ लीजिएगा और कृपया करके दोबारा हमारे पास कोर्स मत खरीदिएगा, आप नहीं हैं उस काबिल। आप सिर्फ ब्लेम दीजिए, सिलेक्शन ना हो तो सरकार को ब्लेम दीजिए, टीचर को ब्लेम दीजिए, अपने आप को कभी मत देखिएगा कि पेपर आपका है, जान अध्यापक लगा रहा है, सब कुछ अध्यापक प्रोवाइड कर रहा है, कम से कम फीस में प्रोवाइड कर रहा है, सब कुछ मतलब कि जान निछावर कर रहा है, और बदले में उल्टा सीधा बोला जा रहा है। बड़ा कष्ट है। नहीं, ये हमारे साथ ही प्रॉब्लम नहीं है, मैंने बहुत सारे संस्थानों में पूछा है तो सबने यही कहा कि सर खुश नहीं कर सकते हैं, वो कुछ ना कुछ ऐसा ले आएगा बच्चा जो आपकी बुराई ज़रूर करेगा। कष्ट तो होता है, कोई बात नहीं। Thank you very much. और भी बहुत सारे बच्चे, देखिए हंड्रेड परसेंट बच्चों में से नब्बे परसेंट बच्चे तो हमारे साथ ही रहते हैं। वो जो दस परसेंट बच्चों को मैं सेटिस्फाई नहीं कर पा रहा हूँ, उन दस परसेंट बच्चों को जो ऑफलाइन में एक परसेंट भी ऐसा बच्चा नहीं होता है जिसको मैं सेटिस्फाई नहीं कर पाता, लेकिन ऑनलाइन में नब्बे परसेंट ही सेटिस्फाई कर पाता हूँ, वो दस परसेंट को सेटिस्फाई नहीं कर पाता। मैं हमेशा ही सोचता रहता हूँ वो दस परसेंट क्या सोच कर ये कमेंट करते हैं, क्या सोच कर पढ़ाई करते हैं, क्या सोच कर प्रिपरेशन करते हैं। कोई नहीं, गुड नाइट। और वैलिडिटी इसकी ओवर हो जाएगी तो अभी आप इंजॉय कीजिए, ठीक है। मैं जा रहा हूँ क्लास लेने, और धोखे से वो छूट गया होगा लेटर राइटिंग वाला, मुझे नहीं पता था कि लेटर राइटिंग मैंने नहीं पढ़ाई है, ठीक है। तो धोखे छूट गया होगा तो उसके लिए बहुत बहुत माफ़ी है कि छूट गया और आपको ये सब कहने का मौका मिला। अब हो सकता है इसी वीडियो को बहुत सारे यूट्यूबर, बहुत सारे टीचर ट्रोल करें, और करते ही हैं कि देखो छोड़ दिया, ये है वो है, तो करने दीजिए, कोई बात नहीं, है ना। Thank you.